So hi everyone, this is me your Abhishek sir, your master teacher of chemistry. So बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको किस तरीके से पीसीएम का प्रिपरेशन करना है, आपका एग्जाम भी बहुत ही अच्छी तरीके से गया, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया था प्रिपरेशन कैसी करनी है वैसी ही आपने की। <laughs> तो राइट, सो मैं अभी आपको बताता हूँ कि अभी ना एक समस्या ये है कि हमको ये नहीं समझ में आ रहा कि सर कितने मार्क्स पे कितना परसेंटाइल मिलेगा, राइट। ये आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हमने पेपर तो अच्छा किया है, बट सर मेरे शिफ्ट में क्या होगा, उस शिफ्ट में क्या होगा, ऐसा ऐसा बहुत सारा एकदम कम्युनिकेशन दे रहा, दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ एकदम सिंपल तरीके से। ये सीटी सेल की तरफ से एक डॉक्यूमेंटेशन है, ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे ही मिल जाएगा, तो इसको 10 मिनट निकाल के एक बार पढ़ लेना। अब नहीं भी पढ़ोगे तो कोई बात नहीं, मैं एक बार आपको बता देता हूँ। देखो सिंपल तरीके से यहाँ पर ना एक ना ये लोग सबसे पहले किसके बेसिस पे बनाते हैं वो समझ लेते हैं हम लोग। They just make on the basis of कि how much you score, ठीक है। तो सबसे पहले आपका स्कोरिंग कितना, आपने स्कोर कितना किया है। फॉर एग्जांपल किसी बच्चे ने 150 स्कोर किया है, सो उसके बेसिस पे ये लोग बनाएंगे आपका परसेंटाइल। नहीं नहीं, ये गलत है। पहला वो लोग स्कोर देखेंगे, फिर उसके बाद आप देखेंगे कि आपके शिफ्ट का टॉपर का स्कोर क्या है, फिर तीसरा लोग देखेंगे कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है। I hope आपको तीनों चीजें समझ में आएंगी। सबसे पहले आपको स्कोर कितना मिला है, फिर आपके शिफ्ट का टॉपर का स्कोर कितना है, फिर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने, इस बेसिस पे वो लोग बनाएंगे। सो, बच्चों मेरे बोलने का मतलब यही है कि फॉर एग्जांपल आपके शिफ्ट के अंदर पेपर बहुत ईजी आया था। Easy it means it means to say like मतलब बच्चे लोगों ने बहुत ज़्यादा स्कोर कर दिया। जैसे कि जो आपके शिफ्ट का टॉपर है तो 180 आ गया उसका सबसे ज़्यादा मार्क्स 180। सो उसके बेसिस पे आपको कितना मिला है, आपको मिला है फॉर एग्जांपल 165, 170, 150, 120। सो उसके बेसिस पे आपका कट ऑफ बनाया जाएगा। तो अब ये तो ईजी वाला हो गया 180। अगर फॉर एग्जांपल जैसे मैं 8 अगस्त की बात करूं और 12 अगस्त की बात करूं, तो ये जो दो शिफ्ट थे ये टाइम पर पेपर टफ आया था। सो, इसमें का जो टॉपर होगा उसका जो मार्क्स है for example last to last उसको 150 मिला है। सो, उसके बेसिस पे 150 से आपको कंपेयर किया जाएगा। नहीं समझ में आया? फॉर एग्जांपल जैसे आपके फैमिली में देखो कभी-कभी ऐसे जब परसेंटेज आता था तो आपके रिलेटिव देखो कंपेयर करते थे, बोलते थे अरे आपके घर वाले कैसे बोलते थे, अरे तो आपला मामाचा पोरगा है ना त्याला किती, त्याला 90% आले, तुला किती आले बघ रे, ऐसा जैसे कंपेयर करते थे ना, तो उसी तरीके से सीटी में भी आपको कंपेयर करेंगे। थोड़ी तो जलन होगी आपको भी, बट मुद्दा यही है। और कहीं पे अनफेयर नहीं होता है, शिफ्ट टॉपर, हार्ड शिफ्ट और एकदम ईजी वाले शिफ्ट सब बरोबर है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि वो लोग बता, बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। उससे पहले मैं पीसीबी वालों के लिए थोड़ा ऐड कर दूं, पीसीबी वालों के लिए भी सेम ही है। मेरे को बस इतना कहना है कि अरे यार बच्चों, अगर ना आप ना पेपर देने जाते हो पीसीबी का, रुक जाओ पीसीएम वाले 2 मिनट रुक जाओ खाली, पीसीबी का देने जाते हो, राइट। सो मैं आपको ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि बायो में 100 क्वेश्चन है, 90 मिनट में 100 क्वेश्चन करने, तो कम से कम ना आप ना 80 क्वेश्चन तो करेक्ट करके आओ, राइट। प्लस chemistry में आपको 30 या फिर 35 मिल जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल 30 मिल जाते हैं, और फिजिक्स में आपको जस्ट 20 मिलते हैं। तो देखो 80, 90, 100, 130, ये 130 मार्क आपको मिल रहे हैं।
सो आप ही टॉपर हो, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं 130 मार्क्स ही मिले और ये टॉपर बंदा है। सो, इसके बेसिस पे आपको कंपेयर किया जाएगा। लाइक आपको 120 मिले, सो इसके अगर फॉर एग्जांपल 99.99 परसेंटाइल है, सो इससे एक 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 डिजिट कम करते जाएंगे। जैसे 130 है, 125 पे 98 डालेंगे, फिर 97, फिर 96, 95, इससे कंपेयर करेंगे। अब होता क्या है पता है क्या, ये बोलने के लिए तो अच्छा लगता है कि मुझे 99 परसेंटाइल मिले, 92 परसेंटाइल मिले, 94 परसेंटाइल मिले, बट एक्चुअली में मार्क्स बहुत कम ही होते हैं। समझ में आया? क्योंकि शिफ्ट टॉपर भी कम ही आया है। समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? जैसे अगर आपको 110 मिला है और आपके शिफ्ट के टॉपर का 120 ही है, ठीक है, 120 ही है, और आपको कितना मिला है, आपको जस्ट 110 मिला है, राइट। सो अब इसका 99 परसेंटाइल आया है, 99.99 आ रहा है, सो आपका ज्यादा से ज्यादा गिरते गिरते 95 तक आ जाएगा, राइट, 95, 94। सो आप बोलोगे 95 परसेंटाइल है, पर देखोगे एक्चुअली में तो 200 में से 110 ही नंबर मिला है। समझ में आया क्या? खाली बोलने के लिए, बोलने की बात है कि बहुत अच्छे परसेंटाइल है, पर मार्क्स कम ही होते, बट एडमिशन परसेंटाइल के बेसिस पे ही होता है। सो मेक श्योर आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसके अंदर। देखो यार मैं बता दूं, इसके अंदर चक्कर में पड़ो ही मत कि मेरे को इतने मार्क्स आएंगे, मेरे को कितना परसेंटाइल मिलेगा। आप बता सकते हो क्या कि आपके शिफ्ट का टॉपर कौन है, उसको कितने मार्क्स मिले हैं, बता सकते हो क्या? नहीं ना, तो ये इलॉजिकल बात है। ये सब अभी भगवान के हाथ में छोड़ना है। पेपर हो गया ना, that's it, कुछ टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। अब भगवान के हाथ में छोड़ दो, कितने स्टूडेंट्स तुम्हारे शिफ्ट में आए थे, पेपर का लेवल क्या था, टॉपर का कितना है, उसके कंपेयर में मेरा कितना है, ये सब के लॉजिक में मत पड़ो। जिंदगी को एंजॉय करो। पेपर दिया ना एकदम मेहनत करके, तो अभी एंजॉय वाला मोमेंट है, एंजॉय करो। समझ में आया? अभी रुको, वीडियो और देख लो, पहले बता देता हूँ। देखो यहाँ पर वो लोगों ने क्या किया, कुछ कुछ जैसे एग्जाम्पल्स लेकर के बताया, ठीक है। यहाँ पर उन लोगों ने बताया कि ऐसा देखो, day, batch one, absent, present, total students कितना है, हाईएस्ट का कितना आया 154, लोएस्ट का कितना है, उस हिसाब से हाईएस्ट से कंपेयर कर लेंगे आपको। समझ में आया? सेशन वन सेशन टू के हिसाब से। फिर यहाँ पर उन लोगों ने फॉर्मूला भी देके रखा है, कुछ काम का नहीं है, ठीक है, जस्ट आपको समझना है। टोटल परसेंटाइल 100 इंटू, सबसे पहले नीचे क्या लेना है, total number of candidate present in the session, मतलब कितने कैंडिडेट्स प्रेजेंट है, 3000, 4000, 5000 वैसे करके, ठीक है। फिर इसके बाद नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने प्रेजेंट है टोटल, फिर कितने प्रेजेंट है इंटू कितना, कितना मिला है मार्क्स, that's it. जैसे फिजिक्स का है, फिजिक्स में भी chemistry का है, chemistry में बायो का है, बायो में maths का है, maths में, इसी तरीके से यार बच्चों। और देखो यहाँ पर वो लोग ने एक बताया भी है कि जैसे फॉर एग्जांपल फिजिक्स में बच्चे को 38 मिला है तो उसका 89 परसेंटाइल बना है, राइट। फिर उसके बाद chemistry में उसको 30 मिला तो उसका 100 परसेंटाइल मिल गया है। फिर उसके बाद 86 बना है मार्क्स अगर उसको मिला है तो 99 परसेंटाइल मिल गया, टोटल 154 हो गया तो 100 परसेंटाइल आ गया। सोचो 154 पे 100 परसेंटाइल आ रहा है, फिर इसी हिसाब से आपको कंपेयर करेंगे। ये सब के चक्कर में मैं आपको बोल रहा हूँ पढ़ो ही मत, छोड़ दो अभी, छोड़ दो, हो गया जो होना था सो हो गया। समझ में आया? ये अगर मार्कर है, इसको अगर ऐसे ऐसे गिरना था तो ये गिर चुका है, समझ में आया? तो अब इसको छोड़ दो, पकड़ो मत, ऑलराइट। सो इस लेक्चर को मैं यहीं पर खत्म करता हूँ without taking your so much time. मुझे जस्ट इतना बताना था कि आप इसके चक्कर में मत पड़ो, आपको जितने मार्क्स आएंगे उतने परसेंटाइल आएंगे। राधे राधे।
उसको एक्सेप्ट करो, आगे चलो। समझ में आया? बायो वाले बच्चों को मेरे को यही सजेशन देना है कि मेक श्योर आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करिए, क्योंकि maths के जैसा नहीं है। maths में कैसा है, एक क्वेश्चन पे दो मार्क्स झमाझम मिल जाएगा, इधर आपको एक क्वेश्चन पे एक ही मार्क्स मिलेगा और आपको हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं। सो मेक श्योर आप ज़्यादा मेहनत करेंगे। So this is all about in this video. Make sure आप अपने दोस्तों को इस वीडियो को जरूर शेयर करें। Abhishek Sir का सजेशन यही है कि तीन तरीके से वो लोग डिसाइड करेंगे। पहला शिफ्ट टॉपर कितना है, ठीक है, फिर शिफ्ट हार्ड है कि ईजी है, फिर तीसरा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स। सो बस जो है सो है, अब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे खासे परसेंटाइल आएंगे, don't worry. अगर आपको लगता है कि आपका पेपर हार्ड गया तो टेंशन नहीं लेने का, सबका पेपर हार्ड गया है तो वो टाइम पे कम मार्क्स पे ज़्यादा परसेंटाइल बनेगा, टेंशन नहीं लेने का इस बात का, ठीक है। चलो bye bye, take care, Radhe Radhe, जय महाराष्ट्र।